आज हम लोग करेंगे designs dot A I का डिटेल्ड रिव्यू। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स और सर्विसेज के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं designs dot A I के बारे में। ये एक ए आई टूल है जिसके थ्रू आप लोग काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे बना सकते हो। ये आता है इनमैजिन के थ्रू। इनमैजिन जिसके अंडर आते हैं one twenty three R F, Pixlr, ये सब इन्हीं के अंदर आता है। अब इन्होंने रिसेंटली यहाँ पे designs dot A I भी लॉन्च किया है, तो आज हम लोग इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। तो फ्री वर्जन भी है, पेड वर्जन भी है। पहले मैं आपको फ्री वर्जन के सारे फीचर्स बता देता हूँ, then हम लोग पेड वर्जन के ऊपर जाएंगे एंड then देखेंगे कि किसको लेना चाहिए। और एक स्पेशल कूपन कोड भी है मेरे पास आप लोगों के लिए, वो भी मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करूँगा। तो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं इनके फ्री वर्जन से। तो जैसे ही आप लोग यहाँ पे लॉगिन करोगे, इस तरीके का यहाँ पर आपको पैनल देखने को मिलेगा। अभी फिलहाल हूँ मैं इनके फ्री वर्जन में। तो फ्री वर्जन में सबसे पहले चीज़ हम लोग यहाँ पे देखेंगे डिज़ाइन मेकर। जैसे ही आप लोग यहाँ पे डिज़ाइन मेकर खोलोगे, इस टाइप की यहाँ पे स्क्रीन आ जाएगी। बेसिकली ये कैनवा की तरह ही है। कैनवा का मैंने रिसेंटली रिव्यू भी किया था, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। तो जैसे मैं यहाँ पे कोड की टेम्पलेट सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड जैसे कैनवा वर्क करता है सेम टू सेम ये भी वैसे ही वर्क करता है। यहाँ पर आपको कुछ पीछे, अच्छा ये जो बैकग्राउंड इमेजेस हैं ये one twenty three R F, इसके लिए आपको अलग से पे करना पड़ेगा। हालांकि यहाँ पर आप लोग इनकी कुछ जो फ्री वाली फ़ोटोज़ हो फोटोज़ हैं उसका भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो हम लोग यहाँ पर इसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो इस तरीके का यहाँ पर आपको designs dot A I का टूल देखने को मिल जाता है। मैं इसमें ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगा, कैनवा की तरह ही है। फिर जो अगला इनका फ्री वाला टूल है वो है टेक्स्ट टू स्पीच। अब यहाँ पर आपको फ्री यूज़र हो अगर आप, तो यहाँ पे पाँच सौ कैरेक्टर्स एक दिन में आप कन्वर्ट कर सकते हो, उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं अपने कुछ टेक्स्ट एंटर कर देता हूँ। ये मैंने टेक्स्ट यहाँ पे एंटर कर दिया, अब ये ऑटोमेटिकली वॉइस में हो जाएगा। फिर कन्वर्ट, फिर ये हो गया।
one. Get dressed in office clothes. two. Create a separate home office space.
तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोग quickly text to audio convert कर सकते हो। मैं यहाँ पे जितने भी एसेट्स हैं जो भी मैं यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, वो आप लोग जाके डाउनलोड कर लीजिएगा ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि किस तरीके का यहाँ पर एसेट्स आप लोग जनरेट कर सकते हो। अब जो अगला टूल है इनका वो है ग्राफिक मेकर। ग्राफिक मेकर के थ्रू हम लोग यहाँ पे जितने भी वेक्टर फाइल्स है वो यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको उसका एट्रीब्यूशन देना पड़ेगा। आप लोग इसको पर्सनली भी यूज़ कर सकते हो, कमर्शियली भी यूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे डाल देता हूँ वॉक, तो हमारे पास कोई वॉक रिलेटेड यहाँ पर आ जाना चाहिए। Walking a dog, walking a dog, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे, हालांकि इनका कलेक्शन लिमिटेड ही है। अब जैसे मुझे वाली फ़ोटो चाहिए तो मैं यहाँ पर इसके कलर्स भी चेंज कर सकता हूँ अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, एंड then मैं इसकी एस वी जी या पी एन जी डाउनलोड कर सकता हूँ, लेकिन मुझे यहाँ पर इस पर एट्रीब्यूशन देना पड़ेगा। इसके बाद जो इनका फ्री टूल है वो है कलर मैचर। ये वाला टूल मुझे काफ़ी अच्छा लगा है फ्री के लिए। यहाँ पर आपको डिफरेंट कलर पैलेट्स मिल जाते हैं। बहुत बार हम लोग कलर्स में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ब्लॉक में कौन सा यूज़ करें, और बाकी जितने भी आप लोग एसेट्स बनाते हो, डिजाइनिंग एसेट्स बनाते हो, उसमें कौन से कलर्स यूज़ करें, इसमें आपको एक काफ़ी हेल्प करने वाला है। इसके बाद यहाँ पर आता है कलर व्हील। ये भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर आपको डिफरेंट कॉम्बिनेशंस मिल जाते हैं कि कौन कौन से कॉम्बिनेशंस का हम लोग यूज़ कर सकते हैं।
फॉर एग्जांपल मुझे एक मोनोक्रोमैटिक कलर चाहिए तो मैं यहाँ पर इस पर ऐसे कर लूँगा, हाँ, तो यहाँ पर मेरे पास ये सारे ब्लू के शेड्स आ गए। इसी तरीके से अगर मुझे कुछ ग्रीन, मेरी थीम है, मैं एक ऐप बना रहा हूँ, मुझे ग्रीन उसकी थीम रखनी है, तो ये मेरे पास इसके सारे शेड्स यहाँ पर आ गए हैं। इसी तरीके से यहाँ पर आप लोग कॉम्प्लीमेंट्री, कंपाउंड, इसी तरीके से यहाँ पर आप लोग इस कलर व्हील का यूज़ करके अपने लिए डिफरेंट कलर शेड जनरेट कर सकते हो। फिर इसी तरह से यहाँ पे टेक्स्ट भी मिल जाता है कि अगर आपको यहाँ पे डिफरेंट शेड्स में टेक्स्ट चाहिए तो डिफरेंट डिफरेंट आपको यहाँ पे शेड्स मिल जाएंगे कि अगर मेरा बैकग्राउंड ये है तो मैं उसके ऊपर ये वाला कलर ले सकता हूँ। एंड then यहाँ पर कलर कोड्स भी आपको मिल जाएंगे, तो ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। Then overlay है, अगर आपको यहाँ पर कुछ ओवरले डालना है तो उस पर कौन सा शेड होना चाहिए, किस तरीके से वो दिखेगा, ये सारे आपको यहाँ पे डिफरेंट शेड्स मिल गए हैं। इसी तरह से ग्रेडियंट, कॉन्ट्रास्ट, फिर इमेज कलर एक्सट्रैक्टर, अगर आपके पास कोई इमेज है उसके अंदर से आपको यहाँ पर कलर्स निकालने हैं तो फिर यहाँ पर आप लोग उसको अपलोड करके उसके जो भी कलर्स है वो आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट होके मिल जाएंगे। फिर इसके बाद है यहाँ पे font pairer. बेसिकली यहाँ पर आपको डिफरेंट कॉम्बिनेशंस मिल जाते हैं, आप लोग यहाँ से अपनी हेडिंग सेलेक्ट कर सकते हो कि आपकी हेडिंग यहाँ पर कौन सी रहेगी, और फिर इसके हिसाब से यहाँ पर आपको एक दिखा देता है, एक प्रीव्यू दे देता है बेसिकली कि अगर आपकी हेडिंग रहेगी तो ऐसी दिखेगी, सब हेडिंग आपकी ऐसी दिखेगी। यहाँ फिर ये आपको यहाँ पे नीचे टेम्पलेट्स भी दे देता है कि आप ये वाली टेम्पलेट्स का यूज़ कर लो, ये कॉमनली यूज टेम्पलेट्स हैं। इसके बाद यहाँ पर है हमारे पास सोशल कैलेंडर। ये बेसिकली आपको जो भी इवेंट्स आने वाले हैं या फिर जो भी इवेंट्स आते हैं उसके बारे में डिटेल में आपको बता देता है। जैसे अगर मैं जुलाई के इवेंट्स देखूं तो जुलाई के महीने में जितने भी यहाँ पर इवेंट्स होंगे ये मुझे उसकी यहाँ पे डिटेल दे देगा और उसके हिसाब से मैं यहाँ पर अपना कंटेंट क्रिएट कर सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पे यू एस के ऑडियंस सेलेक्ट कर रहा हूँ तो मैं यू एस सेलेक्ट कर लूँगा एंड then वहाँ के जितने भी इवेंट्स हैं वो सब मेरे पास यहाँ पर आ जाएंगे। तो ये कुछ इसके यहाँ पे फ्री वाले फीचर्स हैं। अगर फ्री में जो अच्छा लगा मुझे वो है इनका एक तो कलर मैचर, ये अच्छा है। स्पीच मेकर डिसेंट है अगर आपको यहाँ पे शॉर्ट टेक्स्ट चाहिए, अगर आपको यहाँ पे कन्वर्ट करना है टेक्स्ट टू स्पीच में। और डिज़ाइन मेकर ठीक है अगर आपको एक अलग टाइप के टेम्पलेट चाहिए, आपको कैनवा यूज़ नहीं करना, क्रेलो यूज़ नहीं करना, आपको एक डिफरेंट टेम्पलेट चाहिए तो फिर आप लोग इनके डिज़ाइन मेकर की तरफ देख सकते हो। ये सब आपको इनके फ्री प्लान में मिल जाता है। अब अगर यहाँ पर मैं पेड प्लान की बात करूँ तो ये यहाँ पे बेसिक प्लान से स्टार्ट होता है। मेरे पास यहाँ पर फिलहाल बेसिक वाला प्लान है तो मैं आपको इसके बारे में बताऊँगा। और यहाँ पर आपको logo maker और videomaker दो ये ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से एक्चुअल में फेमस हुआ है। मैं इन दोनों के बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। तो ये रहा मेरा पेड अकाउंट। अब अगर यहाँ पर मुझे क्विकली लोगोज बनाने हैं डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस का यूज़ करके, फॉन्ट, कलर्स और आइकन्स, उसमें ये मुझे काफ़ी हेल्प करेगा। अगर मुझे क्विक लोगोज बनाने हैं ना, ये मुझे फैंसी लोगोज नहीं बना के देगा, लेकिन अगर आपको डिफरेंट डिज़ाइंस में चाहिए तो फिर ये आपकी उसमें हेल्प कर सकता है। मैं अभी आपको यहाँ पे यूज़ करके बताता हूँ कि एग्जैक्टली ये कैसे काम करता है। जैसे ही मैं यहाँ पे logo maker पे गया, मान लो मुझे एक रेस्टोरेंट के लिए बनाना है फूड फैक्ट्री, मैं यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर दिया। इंडस्ट्री यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर देनी है कि वो कौन सी इंडस्ट्री में से है, तो फिलहाल है ये हमारा food and restaurant. Let's select all. तो आप किस टाइप का यहाँ पर आपको अपना लोगो चाहिए, क्या सिर्फ आपको यहाँ पे टेक्स्ट चाहिए, क्या सिर्फ इनिशियल चाहिए या फिर आइकन के साथ चाहिए। मुझे यहाँ पर आइकन के साथ चाहिए तो मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। Then next हम लोग करते हैं स्लोगन, फिलहाल नहीं है, मुझे कोई नहीं डालना है। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आपको इन सब में से कौन से यहाँ पर आइकन्स अच्छे लग रहे हैं, जो भी लोगोज है इसमें से आपको कौन से अच्छे लग रहे हैं, तो मैं ये सिलेक्ट कर लूँगा, ये सिलेक्ट कर लूँगा और this one.
This one and and ये भी अच्छा है, ठीक है। यहाँ पर मैंने पाँच हो गए। इसके बाद हमें यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कौन से कलर में चाहिए, कलर आप लोग यहाँ पे बाद में भी चेंज कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे ब्लू ले लूँगा, बाद में मैं टेस्ट करने के लिए यहाँ पे और दूसरे कलर्स के साथ भी टेस्ट करके देखूंगा। उसके बाद आपको कौन सा आइकन्स यहाँ पे अच्छे लग रहे हैं, तो ये अच्छा है, this one apple, this one, and ये डिलीवरी के लिए अच्छा लगेगा, this one. यहाँ पर मेरे कुछ आइकन्स हो गए, नेक्स्ट कर दूंगा मैं। इसके बाद यहाँ पर इसने कुछ आइकन्स जनरेट कर दिए हैं, ये फाइनल आइकन्स नहीं है, आप लोग यहाँ पर इसको अभी भी एडिट कर सकते हो। तो अब मान लेते हैं जैसे मुझे यहाँ पर एक ये वाला आइकन पसंद आ रहा है, इसके बाद यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अभी मेरा यहाँ पे फाइनल प्रोजेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर रहा है। इसके बाद आप लोग अपना लोगो सिलेक्ट कर सकते हो जो आपको यहाँ पे सबसे अच्छा लग रहा है, एंड then हम लोग यहाँ पर इसको एडिट भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर ये वाला लोगो ले लेता हूँ, इसको मैं पहले एडिट कर लेता हूँ। मुझे ऐसा लगा कि ये वाला आइकन सही है, ये मेरे थीम के साथ में जा रहा है, लेकिन मुझे इसका फॉन्ट चेंज करना है और मुझे कलर्स भी यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है। तो फिर यहाँ पे मैं कलर्स पे जाऊँगा, यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ कोई भी कलर जो मुझे यहाँ पे चेंज करना है। ये रहा क्लीन एंड मॉडर्न लुक, लेकिन क्लीन एंड मॉडर्न में मेरा जो आइकन है वो अच्छे से नहीं आ रहा है। फिर मैं इसका आइकन ही चेंज कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं आइकन पे गया, मैंने कहा मुझे ये वाला आइकन चाहिए, मैंने ये आइकन ले लिया। फिर मैं वापस कलर्स पे गया, मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया, चलो क्लीन एंड मॉडर्न में मुझे कुछ बता दो। फिर हमारे पास यहाँ पर कलर ऑप्शंस आ गए, तो मैंने मान लो ये वाला सिलेक्ट कर दिया। इसके बाद अगर मुझे इसमें फॉन्ट सिलेक्ट करना है तो यहाँ पर मैं फॉन्ट पे जाऊँगा। अब मुझे अगर यहाँ पे फॉन्ट चेंज करना है इसका, तो मैं वो भी कर सकता हूँ कि मेरे थीम के साथ में कौन सा फॉन्ट यहाँ पे जा रहा है। फिलहाल के लिए मैं ये वाला फॉन्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ, एंड then मैं चाहूँ तो यहाँ पे आइकन की पोजीशन भी चेंज कर सकता हूँ। तो इस तरीके का यहाँ पर मैंने अपना लोगो फाइनल कर लिया। ये मेरा आइकन रहेगा एंड ये मेरे ब्रांड का नाम रहेगा। यहाँ पर मैं कुछ भी कैची सा स्लोगन रख दूंगा एंड मैं इसको यहाँ पे फिनिश कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर हम लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद अगर मुझे लोगो को डाउनलोड करना है तो यहाँ पर मैं बाय पे क्लिक करूँगा, और क्योंकि यहाँ पर मेरे पास पेड प्लान है तो यहाँ पर मैं इस पर डाउनलोड पे क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ पर मैंने कुछ लोगोज बनाए थे। अब जैसे ये वाला लोगो है, जैसे ही मैं यहाँ पर इसको डाउनलोड करूँगा मेरे पास अलग अलग तरह की फाइल आ जाएगी, JPEG, P D F, P N G, S V G, ताकि मैं इसको कितना भी यहाँ पर एक्सपैंड कर सकूँ, किसी भी प्रोजेक्ट में मैं यहाँ पर इसको यूज़ कर सकूँ। जेपेग की बात करूँ तो ये आपको बैकग्राउंड के साथ में कैसा रहेगा, डार्क बैकग्राउंड में कैसा दिखेगा वो सब बता देगा। पी डी एफ भी मिल जाता है, पी एन जी भी मिल जाता है वाइट में, अगर आपको वाइट बैकग्राउंड चाहिए, डार्क बैकग्राउंड चाहिए, and then S V G format भी मिल सकता है ताकि आप लोग इसको किसी भी रेजोल्यूशन में कन्वर्ट कर सकें। तो ये टूल उन लोगों के लिए यूजफुल है जिनके पास काफ़ी सारे क्लाइंट्स होते हैं लोगो डिजाइनिंग के लिए, स्पेशली जो लो बजट क्लाइंट्स होते हैं, जैसे कि फाइवर पे मिलते हैं जिसको पाँच डॉलर में लोगो भी चाहिए रहता है, उसकी पी एन जी फाइल भी चाहिए रहती है, एस वी जी भी चाहिए रहती है। उस केस में आप लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। Client will be super happy कि उनको पाँच से लेकर दस डॉलर में अगर इस तरीके के उनको लोगो मिल रहे हैं विद कमर्शियल राइट्स, एंड यहाँ पर आपको एस वी जी फाइल भी मिल रही है, सो that's another plus. अगर आपको इस टूल के बारे में और जानना है तो आप लोग मेरा डिटेल्ड आर्टिकल पढ़ सकते हैं, वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। अब जो यहाँ पर इसका दूसरा टूल आता है वो आता है videomaker.
videomaker भी एक एआई बेस्ड टूल है। यहाँ पर सिर्फ आप लोग टेक्स्ट डालते हो एंड then इसके बाद जो वीडियो रहता है, जो ऑडियो रहता है, वो सब यहाँ पे ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाता है। मैं आपको यहाँ पे डेमो देके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग एक नया प्रोजेक्ट बना लेंगे। अब मान लो मुझे एक शॉर्ट वीडियो बनाना है कि मुझे यहाँ पे टिप्स देनी है, seven tips for working from home. यहाँ पे टेक्स्ट कलर कैसा रहेगा, एंड स्क्रीन में क्या आना चाहिए, thanks for watching, ठीक है। फिर यहाँ पर मैं नेक्स्ट कर दूंगा। इसके बाद ये मुझसे पूछेगा कि किससे रिलेटेड है, मैं कहूँगा ठीक है बिजनेस एंड मार्केटिंग से रिलेटेड है। यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद लैंग्वेज मुझे कौन सी चाहिए, तो मैं फ़िलहाल के लिए जो मुझे इसमें से सबसे अच्छी लगी, मैंने काफ़ी सारी यहाँ पे लैंग्वेज ट्राई करके देखी, कुछ यहाँ पर लॉक्ड रहेगी। बेसिक प्लान में आपको फिर भी यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो जो मुझे सबसे अच्छी लगी वो थी ब्रायन की, मैं यहाँ पर ब्रायन में यूज़ कर लेता हूँ। इसके बाद ये जो वीडियो है ये ऑटोमेटिकली मेरा जनरेट हो गया है एक मिनट के अंदर अंदर। मैं यहाँ पर इसको प्ले करूँगा।
one. Get dressed in office clothes. two. Create a separate home office space.
इस तरीके से यहाँ पर इसने ऑटोमेटिकली टेक्स्ट को अरेंज कर दिया है, मेरा वीडियो बना दिया है। एंड मैं चाहूँ तो यहाँ पर इसको डिफरेंट रेजोल्यूशन में भी बना सकता हूँ। जैसे अभी ये सिक्सटीन बाई नाइन है, अगर मुझे इंस्टाग्राम पे पोस्ट करना हो तो मैं वन बाई वन पे कर लूँगा स्क्वायर रेशियो में, या फिर अगर मुझे इसको आई जी टी वी पे डालना हो या फिर मुझे एक छोटा वीडियो बनाना हो रील्स के लिए, तो मैं यहाँ पर इसका डायमेंशन चेंज कर दूंगा। मुझे ये वाला वीडियो चेंज करना है तो मैं वो भी यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा इसका वीडियो कलेक्शन भी मिल जाता है, स्टोरी बॉक्स ब्लॉक्स का मिल जाता है। कुछ वीडियोज़ यहाँ पे प्रीमियम भी है, लेकिन जो बेसिक प्लान में भी यहाँ पे जो वीडियो कलेक्शन है वो काफ़ी अच्छा है। तो मैं यहाँ पर होम ऑफिस डाल के एक बार सर्च कर लेता हूँ, अगर मुझे कुछ रिलेवेंट मिल जाए तो। And this one looks good, तो ये यहाँ पर रिप्लेस कर देगा उस पर्टिकुलर वीडियो को। इसी तरीके से ये रहे मेरे सारे वीडियोस, ये सब इसने यहाँ पर मुझे ऑटोमेटिकली बना के दे दिया है। और मैंने यहाँ पे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पहले भी क्रिएट करे हैं, जो भी मैंने क्रिएट किया है, जो भी मैंने यहाँ पे डाउनलोड किया है, वो सब मैं आपको नीचे लिंक में शेयर कर दूंगा, ताकि आपको एक अंदाज़ा मिल जाए कि किस तरीके का यहाँ पे वीडियो क्रिएट होंगे। एंड then अगर हमें यहाँ पे कुछ पसंद नहीं आता है तो हम लोग यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको वीडियो चेंज करके बताया, आपको टेक्स्ट चेंज करना है, ट्रांजिशन चेंज करना है, ऑडियो चेंज करना है, बैकग्राउंड में कौन सी ऑडियो आएगी, वो सब यहाँ पर आप लोग चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर मेरा वीडियो दो मिनट के अंदर तैयार हो गया है। सिर्फ मैंने यहाँ पे टेक्स्ट डाला, इसको नेक्स्ट किया, सारे इमेजेस, सारे टेक्स्ट, सारे ऑडियो इसने ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर ली एआई के बेसिस पे। अब मैं यहाँ पर इसको डाउनलोड कर सकता हूँ। तो ये रहा मेरा डाउनलोड का ऑप्शन आ गया। मेरे पास यहाँ पे कमर्शियल लाइसेंस है तो मैं इसको यहाँ पे मोनेटाइज भी कर सकता हूँ और चाहूँ तो मैं इसको किसी क्लाइंट को भी दे सकता हूँ। अब यहाँ पर ये प्रोसेस हो रहा है, प्रोसेसिंग में थोड़ा टाइम लेता है और जैसे ही इसकी प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाती है आपको एक डाउनलोड लिंक आ जाता है आपके मेल के ऊपर। अब यहाँ पर भी दो चीज़ें रहती है, एक तो टेक्स्ट टू वीडियो रहता है, अगर मुझे कुछ टेक्स्ट के थ्रू अगर कुछ वीडियोज़ बनाने हैं या फिर अगर मुझे कुछ टेम्पलेट्स का यूज़ करके बनाना है तो भी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाते हैं कि पहले से यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टेम्पलेट्स मिल रही है। जैसे मान लेते हैं मुझे बिजनेस से रिलेटेड कुछ कॉन्टेंट बनाना है तो बिज़नेस में यहाँ पर आपको डिफरेंट टेम्पलेट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। अब मान लो मुझे बनाना है कुछ इंस्टाग्राम स्टोरी के लिए या फिर आई जी टी वी के लिए या फिर रील्स के लिए, तो मैं इसका यूज़ यहाँ पर कर सकता हूँ। Let's say tips, digital marketing tips for beginners. तो यहाँ पर ये आ गई, ये फोर्टी थ्री सेकेंड का वीडियो है।
तो अगर यहाँ पर आपको ए आई वॉइस नहीं चाहिए तो फिर आप लोग इसका यूज़ करके क्विक वीडियोस को बना सकते हो। Now to be frank, जितना मेरा एक्सपीरियंस है मुझे ये नहीं लगता कि इन वीडियोस के थ्रू आप लोग डायरेक्टली कुछ मेजर मनी अर्न कर सकते हो। बट अगर आपका कोई पहले से कुछ कंटेंट प्लेटफॉर्म है और आपको कुछ सब्सिडरी कंटेंट बनाना है या फिर कोई एडिशनल कंटेंट बनाना है, तब इसका यूज़ किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कहूँ कि मैं यहाँ पे वीडियो जनरेट करके अपने मेन यूट्यूब चैनल पे डालूंगा, इसके थ्रू मैं आपको डिसेंट्रलाइज स्टोरेज एक्सप्लेन करूंगा, तो मुझे नहीं लगता लोग उसको देखेंगे और मुझे यहाँ पर कुछ अर्निंग भी हो पाएगी उसके थ्रू। लेकिन अगर मैं यहाँ पे डिसेंट्रलाइज स्टोरेज अपने यूट्यूब चैनल पे डालता हूँ और then इस टूल का यूज़ करके मैं उसके एडिशनल कंटेंट क्रिएट करता हूँ इंस्टाग्राम के लिए, ट्विटर के लिए, पिंटरेस्ट के लिए या फिर जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उन सब के लिए, एक छोटे मैंने एक रील बना दी, कोई एक स्क्वायर पोस्ट बना दी, लिंक्डइन पे डाल दिया, तो फिर यहाँ पर मुझे हेल्प मिल सकती है क्योंकि इमेजेस से अच्छे यहाँ पे वीडियो परफॉर्म कर रहे हैं आज के टाइम पर। तो इस तरीके से यहाँ पर इस टूल का यूज़ किया जा सकता है। अगर आपके दिमाग में कोई और तरीका हो इस टूल का यूज़ करने के लिए तो do let me know. और फॉर एग्जाम्पल अगर कोई यहाँ पे ब्लॉगर है तो वो भी इसका यूज़ कर सकता है कि ब्लॉग उसने काफ़ी डिटेल ब्लॉग लिख लिया एंड then YouTube पे उसने इसके थ्रू वीडियो बना के डाल दिया, क्योंकि यूट्यूब उसका मेन कंसर्न नहीं है अभी के लिए, तो फिर यहाँ पर वो इस तरीके के वीडियोस डाल सकता है। मीन्स दूसरे प्लेटफॉर्म पे कुछ नहीं होने से अच्छा है कि कुछ हो, तो अगर आपको वो कुछ बहुत जल्दी चाहिए तो फिर आप लोग इस टूल का यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अगर आप लोग किसी फ्रीलांसर को भी हायर करोगे तो काफ़ी हाई पेमेंट लेते हैं वो लोग ऐसे शॉर्ट वीडियोस बनाने के लिए। लाइसेंसिंग की बात करूं तो यहाँ पर आप लोग इसको एंड प्रोडक्ट के लिए यूज़ कर सकते हो और अगर क्लाइंट को भी दे रहे हो तो वो एज अ एंड प्रोडक्ट इसको यूज़ कर सकते हैं, वो इसको फर्दर सेल नहीं कर सकते हैं या फिर मॉडिफाई इसको नहीं कर सकते। अब इससे पहले मैं यहाँ पे कूपन कोड के बारे में बताऊँ आपको, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि मुझे यहाँ पे designs dot A I ने किसी भी तरह से स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग यहाँ पे मेरे लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। इनफैक्ट यहाँ पर आपको एक बेटर डिस्काउंट ही मिलेगा। तो अगर आपको मेरे वीडियोज़ पसंद आते हैं तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। इससे मुझे हेल्प मिलती है कि मैं अनबायस्ड वीडियोस बना पाऊँ आप लोगों के लिए। अब कूपन कोड की बात करूं तो अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाके परचेस करोगे go dot Kripesh Advani dot com slash design A I, तो फिर यहाँ पर आप लोग ले सकते हो एक महीने का free trial account basic plan के लिए बिना कोई क्रेडिट कार्ड डिटेल्स डाले हुए। उसके लिए आपको मेरे लिंक पे जाना है, फिर यहाँ पर साइन अप कर लेना है इनके फ्री अकाउंट के लिए। एक बार आप लोग यहाँ पे साइन अप कर लो, उसके बाद यहाँ पर आपको कूपन कोड रिडीम करने के लिए जाना है designs dot A I slash E N slash redemption पे। वहाँ पे आपको कूपन कोड डाल देना है कृपेश फोर्टी फाइव। उसके बाद यहाँ पर आपका एक महीने का फ्री ट्रायल स्टार्ट हो जाएगा। अब अगर यहाँ पर मैं इसके कुछ प्रोस की बात करूँ तो एक क्विक लोगोज और वीडियोस बनाने के लिए अच्छा है। ये बैक किया जा रहा है one twenty three R F वाली जो टीम है उनके through, and then mockup maker भी यहाँ पे जल्दी आने वाला है। अगर मैं इनके कुछ कॉन्स की बात करूँ तो इनकी वेबसाइट अच्छी है लेकिन कभी कभार ये स्लो हो सकती है।
ए आई वॉइस में यहाँ पर इम्प्रूवमेंट किया जा सकता है। एंड यहाँ पर एट प्रेजेंट कोई भी मोबाइल ऐप्स नहीं है, ना ही इनका मोबाइल इंटरफेस एट प्रेजेंट कुछ ज़्यादा अच्छा है। तो जो भी आपको काम करना है वो आपको अपने डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप पे करने पड़ेंगे। अब इस टूल का यहाँ पे यूज़ किसको करना चाहिए? सबसे पहले जो फ्रीलांसर्स हैं वो इस टूल का यूज़ कर सकते हैं, जो लोग डिज़ाइन एलिमेंट्स में काम करते हैं, वीडियोस बनाते हैं और लोगोज बनाते हैं, जिनको जिनके पास लो बजट क्लाइंट्स भी आते हैं, तो फिर वो लोग यहाँ पर इसका यूज़ करके उनको यहाँ पे अच्छा खासा कॉन्टेंट डिलीवर कर सकते हैं एंड then उस पर अच्छी खासी प्रॉफिट मार्जिन भी कमा सकते हैं। फिर अगर आप लोग कंटेंट क्रिएटर हो और अपने एडिशनल प्लेटफॉर्म पे डालने के लिए आपको कंटेंट चाहिए जो कि जल्दी बन जाए, तो फिर आप लोग यहाँ पे इसका यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पर मेरी क्या ओपिनियन है, मेरे हिसाब से एट प्रेजेंट ये लोग यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें करने की कोशिश कर रहे हैं एंड अगर ये लोग सिर्फ दो चीज़ों पर ही कॉन्सेंट्रेट करें कि जो logo maker है और videomaker है उसको यहाँ पे बेस्ट बनाया जाए, काफ़ी सारी यहाँ पे ए आई को और इंट्रोड्यूस किया जाए, तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा टूल रहेगा। एट प्रेजेंट ये फ्रीलांसर्स के लिए जो लोगो डिज़ाइनिंग में है, जिनको वीडियोस बनाने हैं, वो लोग यहाँ पे इसका यूज़ कर सकते हैं। एक महीने का यहाँ पर आपको फ्री ट्रायल मिल जाएगा। एक महीने में यहाँ पर आपको पता चल जाना चाहिए कि कितने क्लाइंट्स मिल रहे हैं, कितनी प्रॉफिट मार्जिन है, क्या मैं यहाँ पे कॉस्ट रिकवर कर पा रहा हूँ कि नहीं कर पा रहा हूँ, क्या मैं इस टूल को कंटिन्यू कर पाऊँगा कि नहीं, वो सब आपको पता चल जाएगा। तो आप लोग डेफिनेटली इसको एक बार ट्राई करें अगर आप लोग इस फील्ड में हैं तो। And that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग इसको थम्स अप कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं for more interesting videos and I will see you guys in the next one. Good bye.